Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं worm and wheel type gear box के gear ratio के calculation के बारे में। यानी इस वीडियो में हम जानेंगे कि worm and wheel type gear box है उसका gear ratio कैसे कैलकुलेट करते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल के साथ कैलकुलेट करके बताने वाला हूं। बहुत ही आसान तरीके से आपको बहुत ही आसानी से समझ आ जाएगा और इसके बाद आप किसी भी worm and wheel gear box का gear ratio जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस YouTube channel पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं worm and wheel type gear box के कंस्ट्रक्शन के बारे में। तो worm and wheel type gear box में जो इनपुट शाफ्ट होता है वो आपका worm शाफ्ट होता है, जबकि जो आउटपुट शाफ्ट होता है वो आपका व्हील शाफ्ट होता है। यानी कि उसमें व्हील होती है जिसमें कि टीथ कटे हुए होते हैं व्हील में, है ना, और वो आउटपुट शाफ्ट होता है। जबकि आपका इनपुट शाफ्ट जो होता है वो worm शाफ्ट होता है, उस शाफ्ट में ही टीथ कटी हुई होती हैं। तो आपको अगर इसका gear ratio निकालना है तो इन दो चीज़ों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहला चीज़ जो है वो है number of teeth in wheel. आपकी जो व्हील है उसमें कितने नंबर ऑफ टीथ हैं, है ना। और दूसरा जो है आपका जो worm शाफ्ट है वो कितने स्टार्ट का है। देखिए, worm शाफ्ट तीन टाइप्स का आता है, सिंगल स्टार्ट, डबल स्टार्ट और ट्रिपल स्टार्ट। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका worm शाफ्ट जो है वो कितने स्टार्ट का है। तो सबसे पहले बात करते हैं formula की। तो इसका formula जो है वो होता है number of teeth in a wheel upon number of start of worm shaft. यानी कि आपको सिंपली क्या करना है, जितने नंबर ऑफ टीथ हैं आपके व्हील के उसको काउंट कर लेना है और उसको डिवाइड कर देना है आपके worm शाफ्ट कितने स्टार्ट का है। सिंगल स्टार्ट का है तो वन से डिवाइड करेंगे, डबल स्टार्ट का है तो टू से डिवाइड करेंगे और अगर ट्रिपल स्टार्ट का है तो उसको थ्री से डिवाइड कर देंगे। जो भी वैल्यू आएगी वो आपकी रेशियो हो जाएगा। जैसे आपको एग्जांपल एक सॉल्व करके हम दिखाते हैं। सपोज करिए आपके व्हील में फोर्टी नंबर ऑफ टीथ हैं और आपका जो worm शाफ्ट है वो सिंगल स्टार्ट है। तो हम क्या करेंगे, number of teeth in wheel कितने हैं forty, forty upon number of start कितना है वन, फोर्टी अपॉन वन। तो आपका इस गियर बॉक्स का gear ratio कितना हो जाएगा, फोर्टी रेशियो वन। अब अगर आपका जो worm शाफ्ट है उसका स्टार्ट जो है, है ना, वो डबल स्टार्ट है, तो क्या होगा, नंबर ऑफ टीथ हो गया आपका फोर्टी अपॉन टू, यहाँ पे डबल स्टार्ट है तो यहाँ पर आपका टू से डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी रेशियो वन। आपके गियर बॉक्स का रेशियो हो जाएगा ट्वेंटी रेशियो वन। अगर आपका Worm शाफ्ट जो है वो ट्रिपल स्टार्ट है, है ना, तो क्या होगा, फोर्टी होगा, number of teeth in wheel forty है, लेकिन आपका Worm शाफ्ट जो है वो ट्रिपल स्टार्ट है, ट्रिपल स्टार्ट है तो उसको थ्री से डिवाइड कर देंगे, फोर्टी डिवाइडेड बाय थ्री करेंगे तो आपका आंसर आएगा थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, है ना। तो आपका गियर बॉक्स का gear ratio हो गया thirteen point three three ratio one. तो इस तरह से आप किसी भी worm and wheel type gear box के gear ratio को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।